अलो दोस्तों तो आज हम बात करेंगे क्या में लियॉन के रंग बदलने के पीछे के रास के बारे में जी हां गिरगिट कैसे रंग बदलता है बिल्कुल ठीक वैसे ही जैसे की सोक और दोस्त रंग बदल लेते एंड टाइम पे नहीं नहीं मैं मजा कर लेती है अच्छली इसके पीछे का जो कारण है वो थोड़ा अजीव सा है चलो जानते हैं क्याम ल्यॉल का रंग बदलना नानो क्रिस्टल्स की वझए से होता है यह नानो क्रिस्टल्स इसके स्कीन की टॉप लैस में होते है एक खास तरह की सेल जिसका देता है तो कि रंग भी बदर जाता है ऐसा कैसे लादे स्ट्रक्टर्स के जो नानो क्रिस्टर्स है यह बेसिकली लाइट को ठीक किसी मेर की तरह है और जब लायट रिफिलेक्ट होता है तब इसका रंग भी चेंज हो जाता है ये नानो क्रिस्टल्स एक लाटिस स्ट्रक्टर में होता है लाटिस स्ट्रक्टर को इस इस टाइब का होता है और जब लाटिस स्ट्रक्टर के बीच का स्पैसिंग चेंज होता है तो रिफलेट किया हुआ लाइट भी चेंज हो जाता है और साथ के साथ इसका कलर भी जब क्यामेल यॉन अपना रंग बदलना चाहता है तो अपनी मसल्स के और सिगनल भेज़ते हुए इस ट्रॉक्टर को चेंज कर सकता है क्योंकि सेल्स का अगर खीचाओ या तनाव चेंज हो जाए तो क्रिस्टल में स्पेसिंग कम या ज्यादा भी हो सकती है इसी की वज़ेसे इसका रंग चेंज किया जा सकता है क्यामली यॉन अपना रंग बूड टेंपरेचर सोचल इंट्रक्शन के लिए इस्तमाल करता है ना के सिर्फ कैमफलाज के लिए मानो कि अगर इसे अपनी टेरेटरी डिपाइन करनी है या फिर मेटिंग कर रहा है तो यह नाइट कलर का हो सकता है या फिर अगर इसे किसी पीडेटर से डर है या इसे थोड़ा घुसा आया हुआ है तो ये डाख कलर में भी खेंड हो सकता है क्यामेलियॉन का रंग बदलना उसके सवाइवल के लिए बहुत ही ज़रूरी है इसकी वज़े से वो एंवार्मेंट में क्यामोफ्लाश को फूई जाता है येकिन वो अपनी कम्यूनिकेशन को भी इंप्रूव कर पाता है तो नानो क्रिस्टोर से क्यामेलियॉन का रंग बदलना एक बहुत ही अजीब और यूनिक आबिलीटी है तो नेक्स टाइम जब आप क्यामेलियॉन आनि गिर्गिट को रंग बदल के देखे तो याद रखिएगा ये उसके नानो क्रिस्टोर की वज़े से हो रहा है ना कि पिग्मेंट्स के वज़े से इस उनिक आबिलीटी से कैमल यॉन एक बहुत ही उनिक और अजीब पिर्सम का मज़दार जानवर बन जाता है ऐसे ही फन फाक्स और मज़दार एक्सपरमेंट्स के साथ हम बिलते रहेंगे तो बारा प्लाप लिग्याओ जाता है आए यूल एक्सराइख का की लिए जो आए ऑफ इस लिए पास्तित्रों करेंट्स के लिए जाता है